अरुणाचल प्रदेश में आज नई सरकार का गठन हो गया है। पेमा खांडू ने राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली। वहीं भाजपा के वरिष्ठ नेता चाउना मीन उपमुख्यमंत्री बनाए गए हैं। गुरुवार को कुल 11 विधायकों को मंत्री पद की शपथ दिलाई गई है। पेमा खांडू की संपत्ति में मुख्यमंत्री रहते हुए 145 करोड़ रुपए की बढ़ोतरी हुई है। खांडू को देश का दूसरा सबसे अमीर सीएम कहा जाता है। उनसे आगे आंध्र प्रदेश के पूर्व सीएम जगन मोहन रेड्डी हैं। उनकी कुल संपत्ति 510 करोड़ रुपए बताई जाती है। पेमा की कमाई का मुख्य स्रोत बैंक में जमा पैसे पर मिलने वाला ब्याज बताया जाता है। इसके अलावा लीज लैंड से मिलने वाला रेंट, खेती भी उनकी कमाई का प्रमुख जरिया है। देश में लोकसभा चुनावों के साथ चार राज्यों में विधानसभा के चुनाव भी हुए थे। साठ सदस्यीय अरुणाचल प्रदेश विधानसभा के लिए 19 अप्रैल को मतदान कराया गया था। 4 जून को विधानसभा चुनाव के नतीजे आए, जिसमें भाजपा ने 46 सीटें जीती। हालांकि मतगणना से पहले ही 10 सीटों पर भाजपा के उम्मीदवार निर्विरोध चुन लिए गए थे। निर्विरोध चुने जाने वालों में राज्य के मुख्यमंत्री और उपमुख्यमंत्री भी शामिल थे। नतीजों के बाद अब नई सरकार का शपथ ग्रहण हुआ है और पेमा खांडू ने एक बार फिर राज्य की कमान संभाल ली है। पेमा खांडू ने तीसरी बार अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली। पेमा खांडू इस विधानसभा चुनाव में मुक्तो सीट से निर्विरोध चुने गए थे। विधायक के रूप में यह खांडू का चौथा कार्यकाल है, जिसमें उन्होंने तीन बार निर्विरोध जीत हासिल की। उन्होंने तवांग जिले के मुक्तो निर्वाचन क्षेत्र से चुनाव लड़ा था। पेमा पहली बार 2016 में नबाम तुकी के बाद मुख्यमंत्री बने थे। उसी साल उन्होंने कांग्रेस विधायकों के एक समूह का नेतृत्व करते हुए people's party of Arunachal PPA में शामिल हो गए। इस घटनाक्रम से बाद वह पीपीए से मुख्यमंत्री बन गए। दिसंबर 2016 में खांडू और उनका समूह भाजपा में शामिल हो गया। अरुणाचल प्रदेश विधानसभा चुनाव 2024 में सबसे ज्यादा संपत्ति घोषित करने वाले शीर्ष तीन उम्मीदवारों में खुद मुख्यमंत्री पेमा खांडू शामिल थे। पेमा खांडू ने अपनी संपत्ति 332 करोड़ घोषित की है। नई सरकार के गठन के बाद पेमा खांडू सबसे अमीर मंत्री भी बन गए हैं। मुख्यमंत्री पेमा खांडू की अगुवाई में भाजपा ने अपना पिछला रिकॉर्ड तोड़कर इस बार इतिहास रच दिया है। राज्य में तीसरी बार भाजपा अकेले बहुमत के साथ सत्ता में आई है।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।